नमस्कार, ड्रीम स्पिरिट ऑफ कॉमर्स में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और आपके साथ मैं हूं राकेश मेवाड़ा। फ्रेंड्स, gujarat university की जो एग्ज़ाम 8 December 2020 को शुरू होने वाली थी वो तो पोस्टपोन हो चुकी है, आप सभी को पता है। अब वो जो एग्ज़ाम थी वो ऑफलाइन थी, बट अब gujarat university ने आपको एक ऑप्शन दिया है कि आप चाहो तो वो एग्ज़ाम ऑनलाइन दे सकते हो। मतलब दो प्लेटफॉर्म है आपके पास, आप ऑनलाइन भी दे सकते हो या ऑफलाइन, मतलब ऑप्शन है, आप ऑनलाइन देना चाहो तो ऑनलाइन और ऑनलाइन नहीं देना चाहो तो ऑफलाइन वो एग्ज़ाम दे सकते हो। अब जबकि कोरोना की केसेस बढ़ रहे और जो आउट स्टेट या आउट ऑफ सिटी के स्टूडेंट है उसको आने जाने में और रहने में जो प्रॉब्लम हो रही है, वो प्रॉब्लम को देखते हुए gujarat university ने यह डिसीजन लिया है कि कोई भी स्टूडेंट चाहे तो वो online exam दे सकता है। अब कौन-कौन से कोर्सेज़ के लिए आप online exam दे सकते हो उसके बारे में बता दें। सबसे पहले B S C sem 3, B Ed sem 3, M A SEM 3, M S C SEM 3, M Com SEM 3, B Com SEM 5, B A SEM 5, B B A SEM 5, B C A SEM 5। अब ये कोर्सेज के लिए डिक्लेयर किया है कि वो स्टूडेंट चाहे तो ऑफलाइन की जगह online exam दे सकते हैं। अब उसके लिए उनको क्या प्रोसेस करनी है, बट उसके पहले मैं बता दूं, ऑनलाइन जो एग्ज़ाम होगी आपकी वो एमसीक्यू बेस्ड होगी और एमसीक्यू में आपको 4 एमसीक्यू दिए होंगे, उसमें से कोई भी राइट एमसीक्यू आपको टिक करना है। अब किसको ऑनलाइन, जो स्टूडेंट को offline exam देनी है तो उसको क्या प्रोसेस करनी है, तो वो स्टूडेंट को मैं क्लियर कर दूं, इसमें से कोई सिलेक्शन करना नहीं, ना तो लॉगिन करना है, कुछ भी नहीं करना है। अगर आप कोई प्रोसेस नहीं करोगे तो उसका मतलब ये होगा कि आपका जो सिलेक्शन है वो ऑफलाइन की ओर जा रहा है, आपको offline exam देनी है। मतलब आप लॉगिन करके सिलेक्शन नहीं करोगे तो आपको offline exam देनी है, वो क्लियर हो जाएगा। तो अब हम आगे बढ़े कि online exam देने के लिए करना क्या है। तो online exam देने के लिए जो प्रोसेस करनी है वो मैं थोड़ी देर के बाद आपको टू द पॉइंट सिखा रहा हूँ कि आपको कैसे जाना है, gujarat university की साइट पे कहाँ जाना है और कहाँ पे क्या एंटर करना है। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, वो सारी डिटेल मैं आपको बता रहा हूँ। बट मैं आपको सबसे पहले ये बता दूँ कि आपको ये प्रोसेस कौन सी डेट से पहले करनी है। सबसे पहले ये बता दें कि 15 December 2020 से पहले आपको ये प्रोसेस करनी है। 15 December 2020 से पहले आपको ये प्रोसेस करनी है, ये ऑनलाइन प्रोसेस करनी है। अब ऑनलाइन प्रोसेस करने के लिए आपके पास क्या-क्या होना चाहिए, तो आप कंप्यूटर मतलब डेस्कटॉप, लैपटॉप, मोबाइल या टैबलेट, डेस्कटॉप, लैपटॉप, मोबाइल या टैबलेट किसी में से भी ये एग्ज़ाम दे सकते हो। अगर आप लैपटॉप और डेस्कटॉप मतलब विंडोज़ यूज़ कर रहे हो तो मिनिमम विंडोज़ 7 होना चाहिए और उसके ऊपर का भी वर्जन चलेगा, बट मिनिमम विंडोज़ 7 होना चाहिए।
और ख़ास बात है आपके पास वेबकैम होना चाहिए। अगर आपको लैपटॉप, तो लैपटॉप में तो कैम आएगा, बट डेस्कटॉप से आप एग्ज़ाम देना चाहते हो तो वेबकैम होना चाहिए, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम दोगे तो आपको वेबकैम चालू रखना पड़ेगा और वहाँ से मॉनिटराइजिंग होगा कि आप क्या कर रहे हो, आप मतलब जो भी मैं बोलना चाह रहा हूँ आप समझ रहे हो, तो मैं डिटेल में नहीं जा रहा। आपको वेबकैम होना चाहिए, वो रनिंग कंडीशन में होना चाहिए, उसमें आप दिखने चाहिए वेबकैम में। अगर आप मोबाइल या टैबलेट का यूज़ कर रहे हो तो एक बात बता दूँ, आईओएस नहीं चलेगा, मतलब एप्पल की सिस्टम नहीं चलेगी यहाँ पे। आप एप्पल, आपके पास एप्पल का फ़ोन होगा तो उसमें से आप एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे, या एप्पल का टैबलेट होगा तो उसमें से आप नहीं दे पाओगे। आपको जो एग्ज़ाम देनी है वो एंड्रॉयड बेस्ड होनी चाहिए, जो सिस्टम है मोबाइल या टैबलेट वो एंड्रॉयड होना चाहिए। एंड्रॉयड सिक्स पॉइंट मार्शमेलो या उससे ऊपर का अपग्रेड कोई भी वर्जन है चलेगा, पर minimum Android six zero six point zero Marshmallow होना चाहिए, मिनिमम रिक्वायरमेंट है। और गूगल क्रोम से आपको देनी है और वो 80 से ऊपर का वर्जन ब्राउज़र होना चाहिए। तो ये थी, आप डेस्कटॉप, लैपटॉप, मोबाइल, टैबलेट से दे सकते हो। उसके लिए डेस्कटॉप या लैपटॉप हो तो वेबकैम होना चाहिए आपके पास। मोबाइल टैबलेट से दे रहे हो तो एंड्रॉयड होना चाहिए, आप आईओएस से नहीं दे पाओगे। और अब बात आई इंटरनेट की स्पीड क्या होनी चाहिए, मिनिमम वन एमबीपीएस अगर आप डेस्कटॉप या लैपटॉप से दे रहे हो, कनेक्ट कर रहे हो तो। और अगर मोबाइल से दे रहे हो तो आपका जो वर्जन है वो फोर जी होना चाहिए नेटवर्क। और जब एग्ज़ाम चालू होगी तो कनेक्टिविटी नहीं जानी चाहिए, वो आपको क्लियर रखना है। और एक बात बता दूं कि आप चालू एग्ज़ाम में फ़ोन रिसीव, अगर मोबाइल से दे रहे हो तो रिसीव मत करना, फ़ोन इग्नोर कर देना, कोई भी अदर एक्टिविटी मत करना, अपने ब्राउज़र में ओनली यही एक लिंक ओपन करके रखना ताकि आपको डिस्टर्ब ना होए। अब हम बात करेंगे कि online exam जब होगी उससे पहले एक आपकी मॉक टेस्ट ली जाएगी और वो मॉक टेस्ट मॉक टेस्ट आपको कंपलसरी देनी है। उसमें आपको बताया जाएगा कि आपको क्या सिलेक्ट करना है, कैसे सिलेक्ट करना है, मतलब एक प्रैक्टिस मैच जैसे होती है ऐसे आपकी एक मॉक टेस्ट होगी, तो वो आपको देनी है। और अगर आपको ये पूरी प्रोसेस में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप यहाँ पे मेल कर सकते हो, ये मेल आईडी पे मैं क्लियर करवा रहा हूँ। अगर ये प्रोसेस में आपको कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो आपको एक मेल आईडी पे, ये मेल आईडी पे मेल करना है अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। तो ये तो मैंने बता दिया आपको कौन सी डेट तक करना है रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन ही करना है, क्या क्या आपकी रिक्वायरमेंट है। और एक बात बता दूं, जब आप लॉगिन करोगे और आपने ऑनलाइन सिलेक्ट किया तो फिर आपको offline exam देने के लिए नहीं मिलेगी, तो सिलेक्शन ध्यान रखना है। आप चाहो तो उसमें जाके ऑफलाइन सिलेक्ट कर सकते हो, बट नहीं करोगे तो भी ऑफलाइन ही आपको एग्ज़ाम देनी होगी। तो अब हम ये प्रोसेस देख लेते हैं कि एग्ज़ाम एग्ज़ाम में मतलब online exam देने के लिए आपको प्रोसेस कैसे करनी है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको सबसे पहले gujarat university की साइट पे जाना है। gujarat university साइट पे एंटर होते हैं कि यहाँ पे एग्जामिनेशन आ रहा है, तो एग्जामिनेशन में जाके आपको वहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एग्जामिनेशन में क्लिक करोगे आपको थर्ड नंबर का ऑप्शन सिलेक्ट करना है, online एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन। वो सिलेक्ट करते ही जो इंटरफेस आएगा उसमें सबसे पहले एक पीडीएफ आएगी। आप चाहो तो वो पीडीएफ ओपन कर सकते हो, अगर आपको नहीं करनी नो प्रॉब्लम, आप क्लोज में चले जाओ। ये वही पीडीएफ है जो मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको बताई है, वही पीडीएफ। सो आप चाहो तो उसे क्लोज कर सकते हो। क्लोज करने के बाद जो इंटरफेस आएगा उसमें सबसे पहले जो है वहाँ पे आपको आपका कोर्स सिलेक्ट करना है। कैसे? तो सबसे पहले जैसे कि आप B.A. SEM.5 में हो, रेगुलर में हो तो आपको फर्स्ट सिलेक्ट करना है, आप एक्सटर्नल में हो तो आपको सेकंड सिलेक्ट करना है। वैसे ही जो भी आपका कोर्स है वो आपको सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पे B.A., B.COM, M.COM जो भी है आपका वो रेगुलर एक्सटर्नल, रेगुलर में रेगुलर लिखा नहीं होगा, एक्सटर्नल में एक्सटर्नल लिखा है तो आप एक्सटर्नल सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये सबसे पहला स्टेप है आपका। उसके बाद वाला स्टेप रहेगा आपका एनरोलमेंट नंबर यहाँ पे डालना है। उसके बाद एनरोलमेंट नंबर जो आपको मार्कशीट में मिलेगा वो यहाँ पे आपको टाइप करना है। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर, मोबाइल आपके पास हो वही मोबाइल नंबर उसमें टाइप करना। उसके बाद आपका मेल आईडी टाइप करना यहाँ पे। उसके बाद I want to appear in online examination में क्लिक करना है और फिर लास्ट में सबमिट देना है। तो फ्रेंड्स ये बेसिक प्रोसेस है। अगर आपको इसमें समझ नहीं आ रहा है तो मैं डिटेल में इसके बारे में एक वीडियो बनाने वाला हूँ और बहुत ही जल्द ये चैनल पे अपलोड करूँगा। तो अगर नहीं समझ आ रहा है आपको इसमें से अगर सबमिट करने के बाद तो बहुत जल्दी मत करना, मैं इसके बारे में वीडियो बनाऊंगा और ये चैनल पे रखूँगा।